प्यारे बच्चों, आज हम क्लास दों सबक नमबर दस यानी इन पड़ेगी। बच्चों अपनी भूख खोलो और सबक नमबर दस दिकालो और देखो। रमजान शरीक की उनादसी तारीख थी यानी रमजान शरीक की 29 तारीख की दिन था। मपरीद का वक Хणत, यानी शाम का वक्त था। लोग इलका चान देख रहे थे। कुछ लोग चातुंपर खळे थे और, कुछ लोग मैदानá जानी जान वोग मैदान देख रहे थे। सब की निगाहें आस्मान की तरफ यानि सब जो लोग थे उनकी निगाहें किसकी तरफ ती आस्मान की तरफ किसी ने कहा मैंने देखा मैंने देखा वो रहा जाएं दूसों ने पूछा का है मुझे भी ठाओ जाएं वो देखो निकला इर का प्यारा प्यारा चान, है आई मिठी इर, दूस्वयों वाली इर, लोग नया चान देखने की दुआ पढ़ने लगे, यानि लोगों ने जब इर का नया चान देखो और वो दुआ पढ़ने लगे, एक दूसे को इर की मुबारगबार देने लगे, या आपको पता है बचो कुछ दिन पहले क्या थी रमजान शविप का रोजे थी और रोजों के बार हमें किसका इंतिजार रहता है एद का यानि प्वांटी नाये दिन जम होते हैं तो हमें इंतिजार रहता है आज एद है आज शाम को मगर्ट के वक्त चान दिखाई देगा लोग दिखते हैं एक दूसे को पूछते हैं चान नीतला अगे देखा आदी राठ को चान नितल आये था इद सब लोग आदी राठ को उठे इद की तैयारी की जब इद होती है तो सुभा हम दुखते हैं नादों के दिमास पढ़ने हैं नए नए पढ़न पनाते हैं फिर गां में जाते हैं लोग निमास पढ़ने चाते हैं जब वहां से आते हैं यह दुस्य को गले लगाते हैं यह दुस्य को मुबारबात देते हैं और दुस्य के घर जाते हैं यह मुबारबात देते हैं या आपको पता है कि यह क् मुभारक्स को हुआ है। enabling के लिए मुभारक्स के जा की है। एक उसे को इदी देते हैं इसको क्या बोलते हैं इद बोलते हैं तो बच्चो लेसन नवर 10 निकालना और इद वादा लेसन पढ़ना और गार में अच्छी तरह बुख़ना और पढ़ना तैंक यू बच्चो